किसी को पाओ कि अब उसका बहुत ध्यान बस इसी में जा रहा है, सजने में, संवरने में और शरीर को सेक्सी रखने में, तो जान लो कि अब उसके इरादे किस तरीके से कमाने खाने के हैं। सुनने में बहुत गंदी लग रही है ना बात ये, छी जैसी लग रही है ना।
नहीं प- पता नहीं सर लेकिन
सोचो, सुनने में इतनी गंदी है तो करने में कितनी गंदी होगी। जो समय सजने संवरने पे लगाते हो ना, वो समय जिम में लगाओ। अच्छा, क्या लाभ हो जाता है नौ महीने गर्भ रख के और फिर उसके तमाम कॉम्प्लिकेशंस झेल के? भाई विवाहित लोग बैठे हैं या नहीं बैठे हैं?
नमस्ते सर। सर मैं काफ़ी समय से जेंडर रोल्स को ऑब्जर्व कर रहा हूँ और मैं मॉडर्न फेमिनिज्म को तो खास कर से काफ़ी समय से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, आपके जानने से पहले से, छः साल से कम से कम। तो उसमें सर जिस तरीके से अभी रेड पिल मूवमेंट था, जो उसमें स्नीको और वो एंड्रू टेट वगैरह काफ़ी ग्राउंड्स गेन कर लिए थे जिन्होंने, उसी तरीके से सर एक और वर्ग आगे आ रहा है, high value woman.
High value हम्म।
High value woman. उसमें जो उसके रिप्रेजेंटेटिव हैं वो ज़्यादातर फीमेल ही होती हैं और वो वुमन को बताती हैं कि भयानक मटेरियल की कामना करो, ये मैं कोट कर रहा हूँ, भयानक मटेरियल की कामना करो to raise your standards, demand more, you are a woman, use it to your advantage, value yourself, never share financial responsibilities, he is a man, he must spoil you. If a man is not sticking to his gender role, he is not a real man, but can't tell you to adhere to your own. If he asks to split the bills or financial responsibilities, he is not treating you like a woman but a man. He is a big, big red flag. Any woman, any woman who do, uh, does it has low standards. She is around garbage men. That's the reason she is like that. She is settling for less and she is not standing up for herself. She is a loser or a cuck. So uh, they show as if they are talking in favor of women by using phrases like stand up for yourself, raise your standards. But the only thing they care about is getting provided with money, expensive gifts, flowers, chivalry as the bare minimum. So, and they reward, uh, they only call out uh, sexism when a man is outrightly casually sexist. But they reward benevolently sexist men. Benevolent sexism जब कोई आदमी करे तो वो वो uh, उसको जेंटलमैन बोलते हैं, रियल मैन बोलते हैं। पर uh, अगर कोई इक्वालिटी की बात भी कर दे कि कह दे कि फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करो या कुछ भी फॉर that matter, तो उसको कहा जाता है कि तुम तुम रियल मैन नहीं हो या तुम uh, तुम जेंटलमैन नहीं हो और यही सब। तो क्या इसमें सर अगर उनको नहीं, उनको भी समझना चाहिए कि क्या नहीं समझना चाहिए उनको कि उनको क्या है इसमें ये चीज़ नहीं समझनी चाहिए कि अगर इक्वालिटी इस्टेब्लिश करनी है तो दोनों तरफ से ही होना चाहिए। मतलब बेनेवोलेंट सेक्सिज्म को सेक्सिज्म की तरह देखा ही नहीं जाता है, बल्कि उसको रिवॉर्ड कर दिया जाता है।
आप समझ लो ना, वो वो सफल नहीं होंगे ना जब तक उनको ऐसा एक बेनेवलेंट शिवलरस मेल नहीं मिलेगा। तो आप समझ लो, क्योंकि निशाना आप पे है, शिकार तो आप होने वाले हो, वो काहे को समझें।
हम्म।
ये ज़रा सी बात समझने में हमें तकलीफ़ क्या है कि हम इंसान हैं। क्या तकलीफ़ है? हम्म? देह तो बहुत बाद का एक छोटा सा विभाजन है, बड़ा विभाजन ये है कि इंसान हो जानवर नहीं हो। विभाजन रेखा हमें स्त्री और पुरुष के बीच में नहीं खींचनी है, मनुष्य और पशु के बीच में खींचनी है। समस्या क्या है? आपकी आइडेंटिटी ये नहीं है कि आप नॉन मेल हो, आपकी आइडेंटिटी ये है कि आप नॉन एनिमल हो। आप इंसान हो भाई, चाहे स्त्री हो पुरुष हो कुछ हो, इंसान हो ना। और जेंडर तो बहुत बहुत छोटी चीज़ होती है कि नहीं होती है, इतनी भारी चीज़ हो गई। अच्छा एक बात बताओ, जेंडर इतनी बड़ी अगर चीज़ है तो स्त्री को पुरुष से बहुत भिन्न होना चाहिए और स्त्री को किसी न किसी पशु से बहुत समान होना चाहिए, ऐसा है क्या? कोई कितनी भी ज़बरदस्त स्त्री हो, ज़बरदस्त मतलब आइडेंटिटी उसने अपनी बना रखी हो वुमन की, तो भी उसकी समानता तो मैन से ही है, या कौए से है, या मछली से है, कछुए से है, शेर से है, हाथी से है, किससे है बताओ? एक मनुष्य है जिसका लिंग क्या है? स्त्री, ठीक है। एक मनुष्य है जो शरीर से स्त्री है, ये कोई बड़ी भारी बात नहीं हो गई, मनुष्य हो, उसकी समानता हर तरीके से एक पुरुष से है, है कि नहीं है? शरीर भी 80-90% एक महिला का एक पुरुष जैसा ही होता है। आप आंखों का दान करते हो कई बार मरते वक्त, कई लोगों ने प्लेज किया होगा कि मर जाएंगे तो आंखें दान करेंगे, नहीं करा तो कर दीजिए। तो ऐसा है कि स्त्री की आंख बस स्त्री के ही लगेगी, ऐसा होता है? किडनी, लिवर, हार्ट, इसमें क्या जेंडर देख के होता है ट्रांसप्लांट? बोलो। और खून, खून और दवाइयां और वैक्सीन्स, दांत, ये सब जेंडर देख के चलते हैं क्या? तो पहली बात तो चेतना, दोनों की ही चेतना मनुष्य की चेतना है, मुक्ति मांगती है। दोनों का आईक्यू लगभग एक जैसा होता है। दोनों जीवन में वास्तव में एक ही महान लक्ष्य के लिए पैदा हुए हैं। रही शरीर की बात, तो शरीर भी 80-90% भाई एक ही है। ये तो काम वासना का जलवा है कि हमको दूसरे के शरीर में बस वही चीज़ें दिखाई देती हैं जो हमसे विपरीत हैं। एक शेर को बुलाओ, उसके सामने एक 80 किलो की महिला और 60 किलो का पुरुष हो, वो किसको चुनेगा? बोलो। वो 80 किलो की महिला को चुनेगा भाई। और 80 किलो का पुरुष हो और 60 किलो की महिला हो तो किसको चुनेगा? तो 80 किलो के पुरुष को चुन लेगा। उसकी नज़र में दोनों बराबर हैं और हैं ही। दोनों के मांस का स्वाद भी लगभग एक जैसा ही होगा। ये बाल वगैरह बढ़ाने का आयोजन ना हो तो सिर्फ मुंह देख करके कई बार बताना मुश्किल हो जाए कि स्त्री हो कि पुरुष हो। पुरुष दाढ़ी कटा दे, महिला बाल कटा दे, तो कम से कम आधे मामलों में आपको संशय हो जाएगा महिला है कि पुरुष है। कैसे बता पाओगे? ये तो हमने चेहरे को भी सेक्सुअलाइज कर दिया है ना। और बाल बढ़ाना ही काफ़ी ना हो तो उसके होंठ पोत दो और आंखें ऐसी बड़ी बड़ी लंबी लंबी यहाँ तक खींच दो और उसकी भाव उखाड़ दो, ये है ना। और पुरुष की ऐसे यहाँ पे किसी तरह का धोखा ना रह जाए भाई, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। समझ में आ रही बात की नहीं? और महिला के मूछ आ जाए तो तुरंत उसको बोलो भग मूछ मुंडी जल्दी। वो मूछें आती है महिलाओं के भी, जानते नहीं क्या? भाई विवाहित लोग बैठे हैं या नहीं बैठे हैं? मस्त मूछें आती हैं महिलाओं के भी, तब तो उनको जल्दी से कहते हो साफ कर साफ कर, किसी को पता नहीं लगना चाहिए। जबरदस्ती जहां अंतर है भी नहीं वहां अंतर खड़े कर रहे हो, और समानता 80-90% की है। जहां अंतर होना चाहिए वहां अंतर कर नहीं पाते। अंतर होना चाहिए इंसान और जानवर के बीच में, इंसान जानवर बना रख हुआ है वहां अंतर तुम कर नहीं पा रहे। जहां अंतर है नहीं वहां जबरदस्ती अंतर खड़ा करा है, सिर्फ इसलिए क्योंकि अंतर जितना ज्यादा होता है काम वासनों को उतना मजा आता है। महिला को हाइपर सेक्सुअलाइज कर दो, मेल को अल्फा मेल बना दो, अब बिल्कुल फायरवर्क्स होंगे, अब चिंगारियां फूटेंगी।
ज़बरदस्ती की बात। देखो एक बात समझो, आप अपने आप को मैं बोलते हो ना, आपको भी अगर एक महिला का शरीर मिला होता तो आप लगभग वैसे ही व्यवहार कर रहे होते जैसे एक महिला करती है। और एक महिला को पुरुष का शरीर मिल जाए, वो भी वैसे ही व्यवहार करेगी जैसे एक आम पुरुष करता है। जो थोड़ा शरीर में अंतर है उसी के कारण आपको चाल चलन, बोल, व्यवहार में अंतर मिलता है, प्रायोरिटीज़ में अंतर मिलता है, उससे ज़्यादा नहीं है। फिर बोल रहा हूँ, अंतर तो हमें करना है। विवेक का अर्थ ही होता है ना भेद करना। तो भेद करो मनुष्य और पशु के बीच में। नर नारी में क्या भेद कर रहे हो? फिर तो नारियां भी कई तरीके की होती हैं, उनमें भी भेद करो। उस स्लाइसिंग की तो फिर कोई सीमा ही नहीं हो सकती ना कि आपको कहाँ कहाँ पर रेखाएं खींचनी है। खींचो खींचो। अब नारियां भी कई तरीके की हो सकती हैं, उनमें कोई स्ट्रेट नारी, लेस्बियन नारी, फलानी नारी, ढिकानी नारी, अठारह तरह की नारियों के भी वर्ग बना दो। बस जहां पर विभाजन करना चाहिए था वहां नहीं किया। और ये जो पूरी बात बोली है, बहुत इसमें गहरी चर्चा की भी ज़रूरत नहीं है, ये आप जानते ही हो ये क्या बात है कि मैं अपना आदिम जंगली किरदार निभाती चलूँगी। वो क्या है? मैं घर पे रहूँगी, प्रोवाइड फॉर मी, और मैं घर में रह के क्या करूँगी? मैं तुम्हारा बिस्तर गर्म करूँगी और बच्चे जनूंगी, और तुम बाहर जाओ, खतरे उठाओ, मेरे लिए तमाम तरह की सहूलियतें लेकर के आओ, और बदले में मैं तुम्हें क्या दूंगी? अपना जिस्म दूंगी। जाके कहीं पढ़िएगा, कहने वाले कहते हैं दुनिया का सबसे पुराना व्यवसाय है वेश्यावृत्ति, क्योंकि जब किसी के पास कुछ नहीं था देने को तो भी आधे मनुष्यों के पास शरीर था देने को। जब किसी भी तरह का इंडस्ट्रियल छोड़ दो, किसी भी तरह का कोई प्रोडक्शन शुरू नहीं हुआ था, एग्रीकल्चरल भी, तो भी एक चीज तो थी ही जिसका बार्टर हो सकता था, लेन देन हो सकता था। क्या? शरीर। क्यों इसमें पड़ना है? ये कोई गरिमा की बात है कि मैं घर पे रहूंगी और मैं, और मेरे पास एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए मैं तुमसे कई तरह के दाम उगा सकती हूँ। कौन सी चीज़ है मेरे पास? शरीर। तो इसीलिए मैं घर पे और ज़्यादा हाइपर सेक्सुअलाइज होके रहूंगी। मैं दिन के तीन तीन घंटे बस सजूंगी संवरूंगी, क्योंकि उसी से तो मुझे दाम मिलने हैं। ये सुनने में अच्छा लग रहा है ना? ऐसा होना है ना अपनी बच्चियों को ऐसा होने देना है। हम मनुष्य हैं, मनुष्य की अपनी एक गरिमा है। स्त्री को भी वहीं पहुंचना है जहां पुरुष को, और उस जगह का क्या नाम है? मुक्ति। समझ में आ रही है बात? सस्ता सौदा मत कर लीजिएगा, और किसी को करते देखिए तो थोड़ा उसे ज्ञान दीजिएगा।
ये जो भी लोग हैं, मैं इनको जानता नहीं हूँ, पर ये जो बातें हैं ये नई नहीं हैं, ये बहुत पुरानी आदिम बातें हैं, जंगल से निकल के आ रही हैं ये बातें। और कई तरह की प्रजातियां होती हैं जिनमें ये सब होता भी है। क्वीन बी का नाम तो सुना होगा ना, ड्रोन्स भी जानते होंगे, ये सब वही चल रहा है। ये करना है क्या? क्यों करना है? फिर ज्ञान किस लिए है? फिर विश्वविद्यालय किस लिए है? फिर उन महिलाओं का क्या होगा जिन्होंने जीवन भर श्रम करके कोई मुकाम, कोई स्थान हासिल किया है अपने लिए? क्या कहना चाहते हैं हम? महिला का मुकाम यही है, बिस्तर, रसोई, प्रसूति गृह, वो इसी के लिए पैदा हुई है। और पुरुष ऐसा कहे तो कहे, महिला ऐसा कह रही है तो वाह। और इसमें मत पड़ो कि पर उन्हें भी तो कुछ समझना चाहिए, कोई नहीं समझे तो उसकी मर्जी है, नहीं समझना चाहता तो तुम समझो। हमारा बस सबसे पहले किसके ऊपर है? हमारे ऊपर है ना। कोई पुरुष कोई महिला सच्चाई नहीं सुनना समझना चाहता तो हम क्या करें? हम भी अपनी कुर्बानी चढ़ा दें। और ये सब बातें हटा दीजिएगा बिल्कुल कि but naturally the woman is meant to stay indoors. ऐसा लगता है कितनी गहरी बात बोल दी सर। नेचुरली तो हमें कपड़े भी नहीं पहनने चाहिए। अगर प्रकृति की ही बात कर रहे हो तो चश्मा उतारो। प्रकृति में कौन से आपने जानवर को चश्मा पहने देखा है? और ये सुबह सुबह ब्रश क्या करते हो? प्रकृति में कौन ब्रश करता है? और ये फ्लश क्या करते हो? जानवरों को देखो, वो जहां मल त्याग करते हैं वहीं खा भी लेते हैं। घोड़ों के अस्तबल में चले जाओ, भैंसों के तबेले में चले जाओ, वहीं गोबर कर रही होते, वहीं खा भी रहे होते। तो तुम क्या अलग से एक शौचालय बनाते हो और फिर वहां जाके फ्लश करते हो और साफ वाफ करके आते हो कि गंदगी दिखनी नहीं चाहिए? ये सब क्या है? प्राकृतिक बात क्या कर रहे हो? प्रकृति से आगे निकल चलो, प्रकृति के बंधनों से मुक्त हो सको। इसीलिए तो जंगल से बाहर आए थे ना हम, नहीं तो हम जंगल में ही रह रहे होते, गुफा में, पेड़ के ऊपर। अब जंगल से बाहर आ गए, लेकिन अपनी बदनीयती को जायज ठहराने के लिए कुतर्क देते हैं। किसका? जंगल का, प्रकृति का। But naturally she is meant to stay indoors. भाई वो गुफा के दिनों की बात थी, आज भी गुफा में रहते हो क्या? वो तब की बात थी जब सारा काम शारीरिक श्रम से चलता था, जब ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत बाहुबल था, मस्कुलर स्ट्रेंथ। आज ऊर्जा मस्कुलर स्ट्रेंथ से आती है, सोलर एनर्जी से आती है, टाइडल एनर्जी से आती है, फॉसिल फ्यूल से आती है।
जब सारी ऊर्जा हमारे हमारे हाथों से और हमारी जांघों से आती थी, उस समय महिला के लिए शायद उचित रहा होगा कि वो कम मेहनत वाले काम करे, मेंटेनेंस वाले काम करे, प्रोडक्शन वाले काम ना करे, क्योंकि क्योंकि प्रोडक्शन के कामों में ये लग रही थी और वो यहीं से आ सकती थी। This was the only source of energy. आज एनर्जी कहां से आती है? रसोई में खाना कैसे बनता है? एनर्जी लगती है ना उसमें, वो कहां से? सिलेंडर से आती है भाई। किसी मर्द की मांसपेशियों से थोड़ी आती है कि ऐसा होता है कि रोटियां बेली जा रही हैं और नीचे कोई मर्द अपनी मस्कुलर स्ट्रेंथ दिखा रहा है, उससे एनर्जी पैदा हो रही है। गाड़ी कैसे चलती है? इंजन में दो चार मर्द बैठा रखे हैं और गाड़ी इनकार करती है कि औरत चलाएगी तो नहीं चलूंगी, और कंप्यूटर इनकार करता है कि औरत कोडिंग करेगी तो कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। But naturally she is meant to you know take care of the kids, she is the care giver and he is the provider. हाँ, कितनी विजडम की बात बोली। She is the care giver and he is the provider. आपने जिस समय की बात बोली, मैं चाहता हूं आप उसी समय में वापस चली जाएं। जल्दी से लाओ रे कोई टाइम मशीन और भेजो इनको आज से दो लाख साल पहले, किसी पेड़ के ऊपर सीधे टांगो, क्योंकि ये उसी समय की बात कर रहे हैं कि she is the care giver and he is the provider. अगर गुफा जैसा ही आचरण करना है तो ये सारी प्रगति, ये तरक्की क्यों करी, ये सभ्यता, ये संस्कृति फिर किस लिए है? अगर आचरण वही करना है जंगल जैसा तो you know we should stick to our natural roles, otherwise we are being anti nature. और ये बात एक्सेंट के साथ बोल दो तो और लगता है कि कितनी विजडम की बोल दी। इनका टॉयलेट पेपर हटाओ सबसे पहले तो, हम देखें जंगल में कौन साफ करता है। वैसे ही घूमो, कहीं भी बैठ जाओ, वहीं हक दो और उठ के चल दो, जैसे जंगल में होता है। नेचुरल रोल तो यही है भाई।
ये कर करके हमने महिलाओं का तो शोषण करा ही है, पुरुषों को भी बर्बाद कर डाला। जबरदस्ती उसके कंधे पे दूनी तिगुनी जिम्मेदारी, वो खट रहा है दिन भर। क्यों? He suppose to be the provider. क्या प्रोवाइडर? क्यों प्रोवाइड करे? वो तेरी ही उम्र की है, वो काम क्यों नहीं करती? नहीं, वो करती है काम। कहाँ करती? बिस्तर पे करती है। वो एक ही जगह काम करने के लिए उसको मैं लाया था ब्याह के, रसोई और बिस्तर, और कहीं नहीं काम करती वो। तो तुम ये कर लो, तुम उसको डाल लो बंधन में, तुम उसे कैद कर दो घर के अंदर, पर फिर तुम्हारी जिंदगी भी बर्बाद होगी। कॉलेज में होते हैं, मौज कर रहे होते हैं, चार साल के अंदर वो चार लोगों का खर्चा उठा रहा है। क्यों उठा रहा है तू चार लोगों का खर्चा? क्योंकि इन्हें अपना नेचुरल रोल अदा करना है। नेचुरल रोल भी दो तरह का है। क्या पहले तो इन्हें प्रोवाइडर होना है, दूसरी बात इन्हें प्रोक्रिएटर भी होना है, तो इन्होंने जल्दी से दो बच्चे भी पैदा कर दिए। अब प्रोक्रिएटर भी हो और प्रोवाइडर भी हो, तो अब चार लोगों के लिए जाओ, खर्चा उठाओ। मर रहे मर्द भी इस बेवकूफ़ी में, पर औरत को आज़ादी नहीं देना चाहते। क्या रे, देखो उसके जन्म की सार्थकता, वो स्त्री है, उसके जन्म की सार्थकता तो माँ बनने में है। मैंने बोल दिया भाई, the function of reproduction, let it move outside the woman's body. Reproduction में ऐसा कुछ नहीं है कि उसके लिए तुम एक औरत के कई साल खर्च कर दो उसमें। जब ये काम उसके शरीर से बाहर हो सकता है तो होने दो ना। तो क्या हल्ला मचा, लोगों ने ट्रेंड चला दिए, बोले ये देखो ये क्या कर रहा है, हमारी महान संस्कृति बर्बाद कर रहा है। अच्छा, क्या लाभ हो जाता है नौ महीने गर्भ रख के और फिर उसके तमाम कॉम्प्लिकेशंस झेल के, और अगर सब कुछ नेचुरली ही होना है तो सिजेरियन डिलीवरी भी क्यों हो, तो फिर अस्पताल भी क्यों जाना है? जानवर तो सब जहां खड़े होते हैं वहां खड़े खड़े ही उनका अपना हो जाता है प्रसूति। अस्पताल काहे के लिए फिर क्यों जाना है? अल्ट्रासाउंड पहले से क्यों कराना है? चेकअप क्यों कराने हैं? सब नेचुरली होने दो ना। बच्चे प्यारे होते हैं, मुझे भी बच्चों से बड़ा लगाव है, लेकिन एक बच्चे के लिए एक मनुष्य के जीवन के स्वर्णिम वर्ष खराब हो, ये स्वीकार करने लायक बात नहीं है।
और ये सब बंद कर लो शिवलरी वगैरह कि मैं उसके लिए कुर्सी खींच दूंगा फिर वो बैठेगी, और कार में जा रहे हैं तो ड्राइवर सीट पे पहले तो खुद हो, उसको क्यों नहीं गाड़ी चलाने देते, और उसके बाद फिर कूद के जाएंगे और उसका दरवाज़ा खोलेंगे, तब वो अपना वो लॉन्ग फ्लोइंग गाउन लेके उतरेगी। बंद करो बकवास बिल्कुल। ये शरीर थोड़ा अलग अलग है तो कपड़े थोड़े अलग अलग होंगे, पर थोड़े ही अलग अलग होने चाहिए। ये नहीं कि तुम तो आराम से कच्छे में और शॉर्ट्स में घूम रहे हो और उसको तुमने दे दिया है दस मीटर का गाउन कि तू ये पहन ताकि तू अल्ट्रा फीमेल लगे। एक से कपड़े पहनो, उससे वासना भी थोड़ा कम जोर मारेगी। अब बिल मैं दूंगा, काय को दोगे? एकदम मत देना। और जो ऐसी हो कि वो साधारण चाय कॉफी का बिल नहीं दे सकती, दूर रहना। वो पहले ही दिन से जच जाता है मामला कि डेट का खर्चा किसने उठाया, सब वहीं दिख जाता है। कीप it Dutch, तेरा तू मेरा मैं। हम्म कोई आपसे बार बार आग्रह करे ना, महिलाओं से कह रहा हूं कि तुम्हारे खर्चे मैं उठाऊंगा, वो दोस्त नहीं है आपका, क्योंकि there are no free lunches. कोई अगर आपके खर्चे उठा रहा है तो आपको पता भी नहीं चलेगा वो आपसे क्या वसूल रहा है। इतना निस्वार्थ प्रेमी कोई नहीं होता कि बिना किसी स्वार्थ के आपके खर्चे उठा ले। एक पागलपन है पेट्रियार्की, और जाने उसकी बराबरी का जाने उससे बड़ा पागलपन है ये आजकल का फेमिनिज्म। तय करना मुश्किल हो जाता है कि ज़्यादा विक्षिप्त कौन है। और कुछ?
एक बात सर, जब मैं देखता हूँ कि किसी ने कुछ बोला ऐसा, ये मैंने बताया आपको, इसकी रिप्रेजेंटेटिव्स विमेन ही हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स इसकी, जो दूसरी विमेन को कह रही हैं और डिमांड करो और डिमांड करो मटेरियल की, तो मैं देखता हूँ कि उसके किसी ने कुछ भी बोल दिया उससे क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन मैं जब उसका कमेंट सेक्शन खोलता हूँ, इतनी विमेन उस उनसे इम्प्रेस हुई बैठी होती हैं कि अरे क्या बात बोल दी है, मज़ा आ गया।
हम्म क्योंकि सुविधा है ना, आराम है, देह का सौदा है, ग्राहक मिला हुआ है।
हाँ, वही वही।
सुनने में बहुत गंदी लग रही ना बात ये, छी जैसी लग रही है ना।
नहीं पता नहीं सर, लेकिन
सोचो, सुनने में इतनी गंदी है तो करने में कितनी गंदी होगी। न ये करना है, न ये किसी को करने देना है। और किसी को पाओ कि वो बहुत ज़्यादा बॉडी आइडेंटिफाइड हो रहा है, देहाभिमानी हो रहा है, तो समझ लो वो इसी राह की ओर अब बढ़ रहा है। किसी को पाओ कि अब उसका बहुत ध्यान बस इसी में जा रहा है, सजने में, संवरने में और शरीर को सेक्सी रखने में, तो जान लो कि अब उसके इरादे किस तरीके से कमाने खाने के हैं। शरीर को स्वस्थ रखना एक बात होती है और शरीर को लुभावना रखना दूसरी बात होती है। फिट और टेम्पटिंग दो अलग अलग बातें हैं कि नहीं है? एक मॉडल टेम्पटिंग होती है, एक स्पोर्ट्स वुमन फिट होती है। Be a sports woman. Fit रखो, शरीर को स्वस्थ रखो, मजबूत रखो, जैसा हर मनुष्य को रखना चाहिए। शरीर को लुभावना मत बनाओ। किसको ललचा रहे हो, क्यों ललचा रहे हो, क्या बेच रहे हो? क्या ये लेन देन मनुष्य की गरिमा के अनुकूल है? जो समय सजने संवरने पे लगाते हो ना, वो समय जिम में लगाओ, स्विमिंग पूल में लगाओ, टेनिस कोर्ट पे लगाओ, रनिंग ट्रैक पे लगाओ। शरीर तो अच्छा होना ही चाहिए, पर अच्छा माने क्या? सेक्सी या फिट? फिट। मजबूत या आकर्षक? मजबूत। हाँ, अब मजबूती से ही कोई आकर्षित हो जाए तो अच्छी बात है, फिर कोई दिक्कत नहीं। हमें तो ऐसे लोग चाहिए जिन्हें मजबूती से प्रेम हो जाए। हम अपनी कमजोरियां दिखा के नहीं लुभाते किसी को। हम मजबूत हैं, कोई हमारी मजबूतियों से प्रेम कर बैठे तो बहुत अच्छी बात है। बेकार के अंतर खड़े करें ना, ओ he lives by reason and she swears by emotion. He is from Mars, she is from Venus. अच्छा, उनका तो पता नहीं, पर तुम अर्थ से नहीं हो।
भावनात्मक प्रतिक्रियात्मकता ना पुरुष के लिए अच्छी है ना स्त्री के लिए अच्छी है। जबरदस्ती की भावुकता, इमोशनल रिएक्टिविटी किसी के लिए अच्छी कैसे हो सकती है? किसी के लिए भी अच्छी कैसे हो सकती है? तो ये थोड़ी कहना है कि स्त्री है तो इमोशनैलिटी जायज हो गई, नहीं, क्यों जायज हो गई? या ये थोड़ी कहना है कि पुरुष है और पूरी तरह रूखा है, सिर्फ तर्कों पर चलता है, लॉजिक एंड रीजन के अलावा कुछ समझता नहीं है, तो अच्छी बात है because the man is suppose to live by logic. ऐसा तो नहीं। Both are suppose to live by the truth. न लॉजिक न इमोशन, न विचार न वृत्ति। हम सत्य पे जिएंगे ना, पर हमने महिला की वृत्ति को जायज ठहरा दिया है और मनुष्य के विचार को, पुरुष के विचार को जायज ठहरा दिया है। महिला वृत्ति पे चले, हम कहते हैं अरे स्त्री है ना, ममता में बह गई, अरे स्त्री है ना, आंसुओं में बह गई, ये क्यों जबरदस्ती तुम जस्टिफाई कर रहे हो? अरे पुरुष है ना, उसमें थोड़ा तो गौरव होगा, the male ego, you know, जैसे कि द मेल ईगो बोलने से वो जस्टिफाई हो गई बात। न विचार न वृत्ति, सत्य, स्त्री के लिए भी और पुरुष के लिए भी।
क्या सर यही रीज़न है कि आपको एक large chunk of women population criticise करती है, क्योंकि आप विमेन फेमिनिज्म के नाम पे विमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं और विमेन एंटाइटलमेंट की नहीं?
पुरुष भी करते हैं क्रिटिसाइज, क्या करें
हाँ, मतलब अभी हम उनकी बात कर रहे हैं तो मैं इनकी बात ले रहा था वैसे।
यहाँ पर लगभग आधी महिलाएं ही होंगी, ऐसा नहीं है। पूरा एक चैनल ही है जो महिलाओं को समर्पित है। आधी नहीं होंगी तो एक तिहाई तो होंगी। एक बार हाथ उठाइएगा, एक तिहाई से ज़्यादा ही है, चालीस प्रतिशत या हाँ, ऐसा नहीं है। और मनुष्य की तरह देखता हूँ, अगर मनुष्य को मुक्त कराना मिशन है तो इन आधे मनुष्यों को छोड़ के आगे कैसे बढ़ जाऊं, ये बताओ। हम्म और मुझे शिकायत भी नहीं है, महिलाओं से सहयोग, समर्थन, प्रेम खूब मिलता है, मुझे कोई शिकायत नहीं है। विरोध की बात है तो विरोध क्या पुरुषों ने कम करा है? हुँ?
माया दो प्रकार की, जो कोई जाने खा। माया दो प्रकार की, जो कोई जाने खाए। एक मिलावे राम से, एक नरक ले जाए रे साधो, एक नरक ले जाए। माया दो प्रकार की, जो कोई जाने खाए। माया दो प्रकार की, जो कोई जाने खाए। एक मिलावे राम से, एक नरक ले जाए रे साधो, एक नरक ले जाए। माया छोड़न सब कहे, माया छोड़ी न जाए। माया छोड़न सब कहे, माया छोड़ी न जाए। छोड़न की जो बात करूं, बहुत तमाचा खाए रे साधो, बहुत तमाचा खाए। माया छोड़न सब कहे, माया छोड़ी न जाए। माया छोड़न सब कहे, माया छोड़ी न जाए। छोड़न की जो बात करूं, बहुत तमाचा खाए रे साधो, बहुत तमाचा खाए। माया मन की मोहिनी, सुर नर रहे लोभाय। माया मन की मोहिनी, सुर नर रहे लोभाय।
इन माया सब खाइया, माया कोई न खाए रे साधो, माया कोई न खाए। माया मन की मोहिनी, सुर नर रहे लुभाए। माया मन की मोहिनी, सुर नर रहे लुभाए। इन माया सब खाइया, माया कोई न खाए रे साधो, माया कोई न खाए। माया तो ठगनी भई, ठगत फिरे सब देश। माया तो ठगनी भई, ठगत फिरे सब देश। जा ठगने ठगनी ठगी, ता ठग को आदेश रे साधो, ता ठग को आदेश। माया तो ठगनी भई, ठगत फिरे सब देश। माया तो ठगनी भई, ठगत फिरे सब देश। जा ठगने ठगनी ठगी, ता ठग को आदेश रे साधो, ता ठग को आदेश।
नमस्ते सभी को। मेरा नाम शोभा है और मैं दिल्ली एनसीआर में प्राइवेट कंपनी में ई कॉमर्स एग्जीक्यूटिव हूँ। और आचार्य जी को मैं यूट्यूब के माध्यम से मैं करीब दो ढाई साल से सुन रही हूँ और गीता सत्रों से मैं नवंबर माह से जुड़ी हुई हूँ। और सीखा तो बहुत कुछ है आचार्य जी से, जो बचपन से कभी हमेशा सुनते थे, वेद, उपनिषद, गीता, ये सब चीजें बस किताबी लगती थी। ये सब मैंने भी बिल्कुल वैसे ही सोचा था जैसे सब समझते हैं कि शायद ये बूढ़े लोगों के लिए होती हैं, सारी लाइफ जब बिल्कुल एंड हो रही होती है उस समय के लिए ये चीजें होती हैं। बट आचार्य जी से उनकी बातों को, उनकी चीजों को सुनने के बाद बहुत अच्छे से समझ में आया कि ये शायद बहुत बचपन में हमें मिलनी चाहिए थी। और अभी जो बच्चे आए थे बहुत अच्छा लगा मुझे कि उन्हें बहुत कम टाइम, बहुत कम समय पे, बहुत कम उम्र में उन्हें आचार्य जी का साथ मिल गया है और हाँ, अच्छा जीवन रहेगा।
और गुलामी के बारे में भी जब से जुड़ी हूँ आचार्य जी से लगातार पता चल रहा है कि शारीरिक गुलामी, मानसिक गुलामी और परंपराओं की गुलामी, किसी भी चीज के लिए हम हम गुलाम हो सकते हैं। अच्छा लग रहा है, मैं पहली बार शेयर कर रही हूँ। आप सभी बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत धन्यवाद है कि जोड़े रखने के लिए, हमारा जीवन ही सार्थक करने के लिए आप बहुत अच्छी तरीके से बिल्कुल पीछे पड़ के कर रहे हैं।
हम्म।
जो चीज़ हमें करनी चाहिए हम पीछे हट जाते हैं उसमें, बट आचार्य जी और संस्था के सभी सदस्य लगे हुए हैं उस चीज़ को करने में। परम से ना विलग हूँ परंपरा बस यही है, शेष विषय अतीत के नहीं जरूरी नहीं है। धन्यवाद आप सभी को, आचार्य जी को बहुत बहुत धन्यवाद।